आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे nykaa ब्रांड के ऊपर, जो कि आपके एक Indian multi brand beauty retailer company है और ये आपके सेल आउट करते हैं कॉस्मेटिक और जितने भी वेलनेस प्रोडक्ट होते हैं वो अपने वेबसाइट पे एंड कुछ इनके ऑफलाइन स्टोर्स भी हैं जिसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। यहाँ अगर हम लोग देखें जो इनके फाउंडर हैं वो हैं फाल्गुनी नायर, जो कि पहले भी आपके मैनेजिंग डायरेक्टर रह चुकी हैं कोटक महिंद्रा कैपिटल कंपनी के। इस कंपनी ने अपने जितने भी on as a online retailer काम स्टार्ट किया था इन अप्रैल 2012, तो वहाँ से लेकर के आज तक की जो जर्नी रही है उसके ऊपर हम लोग वीडियो में आगे बात करने वाले हैं, तो वीडियो में आप आखिरी तक बने रह सकते हैं। यहाँ अगर देखें तो ये कंपनी आपके e commerce online cosmetic selling website है, जहाँ से इनके जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है वो आपके ब्यूटी और कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स के काफ़ी ज़्यादा आपको एक कह सकते हैं वाइड रेंज प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पे आपके आते हैं skin care, makeup, luxury products, fragrance, hair care products, वो भी आपके किसके, both for men and women. साथ ही साथ यहाँ अगर हम लोग इनके एक और सेगमेंट की बात करें तो ये आपके फैशन में भी काम करते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसके आगे भी, जिसके बारे में भी हम लोग आगे वीडियो में बात करने वाले हैं। यहाँ अगर देखें तो जो ऑनलाइन पोर्टल है उनके अंदर आपको अराउंड थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास प्रोडक्ट्स देखने को मिलेंगे, जिनमें से आपको फोर हंड्रेड ब्रांड्स अवेलेबल है इनके पूरे वेबसाइट पे, और साथ ही साथ इन्होंने अपने खुद के भी इन हाउस ब्रांड भी लॉन्च किए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें अगर जो इनके कॉम्पिटिटर्स हैं वो कौन-कौन से हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं अमेजॉन हो गया आपके, बॉडी शॉप, पर्पल, स्लैसी, साथ ही Jabong, Myntra, Beardo and Birchbox. तो ये सारे आपके कॉम्पिटिटर्स हैं। कुछ एक दो और कॉम्पिटिटर्स हो सकते हैं तो शायद यहाँ पे वो इंक्लूडेड ना हो, अगर आपको मिलता है तो आप हमें वो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें तो इनके जो अभी फ़िलहाल के लिए जो टारगेट कंज्यूमर्स रहे हैं वो नॉर्मली यंग स्टूडेंट आपके रहे हैं, प्रोफेशनल हो गए, जिनको मतलब जिनका ध्यान ज़्यादा से ज़्यादा ब्यूटी और बीइंग ट्रेंडिंग तरीके से रहने का होता है। उनके ऊपर अगर हम लोग देखें तो इनके जो फर्स्ट या फिर प्राइमरी टारगेट जो है वो आपके वुमेन्स हैं और सेकेंडरी टारगेट इनके मेन कैटेगरीज हैं। तो आपने जैसे कि पहले स्लाइड में भी देखा, ये दोनों के ही लिए, दोनों के लिए ही आपको प्रोडक्ट बनाते हुए नज़र आते हैं। उसके साथ ही बात करें इनके जो प्रेजेंस रहे हैं वो आप देख सकते हैं थर्टी फाइव थाउजेंड प्लस इनके प्रोडक्ट्स रहे हैं, टेन थाउजेंड प्लस आपके जिप कोड्स में ये अवेलेबल है विथ थाउजेंड प्लस सिटीज़ और फोर हंड्रेड प्लस ब्रांड्स इनके आपको नज़र आते हैं इनके जो रिटेल स्टोर्स हैं वहाँ पर भी और इनके जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है वहाँ पर भी। साथ ही साथ इनका जो अभी फ़िलहाल प्रेजेंस रहा है वो आपके रिमोट एरियाज़ में भी आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही यहाँ पे अगर इनके कुछ हम लोग बिजनेस हाईलाइट की बात करें जो इनके ब्यूटी एंड पर्सनल केयर के कैटेगरीज में आते हैं, तो इन्होंने सबसे बड़ा अभी annual flagship sale event launch किया था, होस्ट किया था, जो कि pink Friday sale from twenty fourth to thirtieth November के लिए था इन क्वार्टर थ्री। तो इस क्वार्टर थ्री में इन्होंने ये एक तरीके से अपने जो भी आप कह सकते हैं प्रमोशनल एक्टिविटीज़ के लिए इन्होंने अपने सेल इवेंट को आप, अ, अ, होस्ट करते हुए ये नज़र आए थे, जहां से इन्होंने अपने आप कह सकते हैं कि wide range of hundred plus authentic products इन्होंने वहां से बेचे थे विथ फिफ्टीन हंड्रेड प्लस ब्रांड्स। उसके साथ ही साथ आप देखेंगे इन्होंने अपने ऐप के थ्रू भी किया था, वेब और रिटेल स्टोर के थ्रू इन सारे जितने भी सेल्स थे उनको किया है इन्होंने। उसके बाद अगर यहाँ पे हम लोग बात करें to announce the pink Friday sale, Nykaa ने लॉन्च किया था मार्केटिंग कैंपेन अक्रॉस जितने भी आपके डिजिटल और सोशल चैनल्स हैं, जिनमें आपके ब्रांड एम्बेसडर कौन रही थी, जाह्नवी कपूर इनकी ब्रांड एम्बेसडर थी, जहां से आप लोगों ने ये भी देखा होगा कि इन्होंने इनवाइट किया था कि जितने भी बिगेस्ट हॉल है ये ईयर का होने वाला है। और, अ, ड्यूरिंग द सेल nykaa ने आप कह सकते हैं कि अपने कस्टमर को इंगेज रह-, रखने की बहुत से बहुत ज़्यादा कोशिश की है, such as watch and buy, live stream, live e commerce जितने भी प्रोडक्ट्स थे वो इन्होंने किया है। साथ ही साथ इनके जो बिगेस्ट ब्यूटी स्टील इवेंट जो था वो, अ, होस्ट किए गए थे डॉली सिंह के थ्रू, और यहाँ पे आप देख सकते हैं was a hit with app user. तो यहाँ से ये हिट भी रहा था इनकी ऐप यूजर्स के लिए, और यहाँ से इन्होंने डिस्कवर किए थे और एक्सप्लोर किए थे आप कह सकते हैं जितने भी कंटेंट है, अ, आपके, अ, जितने भी इंटरटेनिंग, अ, कंटेंट थे वो ऐप पे। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें तो nykaa ने लॉन्च किया था तुम ही हो nykaa, ये एक कैंपेन इन्होंने लॉन्च किया है, a brand film celebrating women. तो यहाँ पे इन्होंने वुमेन के बारे में जो जिन्होंने अपने खुद के स्क्रिप्ट लिखे थे लाइफ स्टोरीज के बारे में, उनके ऊपर भी एक सेलिब्रेशन के तौर पे इन्होंने अपने कैंपेन को लॉन्च किया था। और आप यहाँ देख सकते हैं जो इनके ट्रू सपोर्टर्स थे वो इन्होंने आपकी टीवी, ओटीटी और सोशल प्लेटफॉर्म्स थे, जहाँ पे इन्होंने जितने भी अपने ब्रॉडकास्ट किए थे, जितने भी आपके ये ब्रांड फिल्म थे वो। नेक्स्ट यहाँ पे अगर बात करें in quarter three F Y twenty two Nykaa cosmetic launched a new format of quick drying nail enamels. तो यहाँ से आपके nykaa इंस्टा ड्राई के बेसिस पे आपको nail enamels that means nail polish वगैरह इन्होंने लॉन्च किया था। और यहाँ आप देख सकते हैं जो कि इंस्टेंट आप लगाते हैं इनके इंस्टेंट ये आपके ड्राई हो जाते हैं। साथ ही साथ हंड्रेड, अ, परसेंटेज प्लस आपके नेचुरल हेयर ऑयल्स भी इन्होंने मार्केट में लॉन्च किए हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे कि twenty plus, uh, sorry, twenty percentage, uh, vitamin C serum ये भी इन्होंने लॉन्च किया था। नेक्स्ट अगर यहाँ पे हम लोग बात करें, nykaa ने इंट्रोड्यूस किए आपके multiple international brands as well, जहाँ से आपके कौन-कौन से ब्रांड है वो आपके सामने हैं। और यहाँ से आप देखेंगे इन्होंने अपने प्रीमियम और ल्यूक्स कैटेगरीज को आप कह सकते हैं कि इंट्रोड्यूस करते हुए ये नज़र आए थे।
साथ ही साथ इन्होंने अपने जितने भी फिजिकल रिटेल स्टोर्स हैं वहाँ पे भी आपको एक्सपेंशन करते हुए नजर आए हैं, जहाँ पे इन्होंने अभी फ़िलहाल आपके 12 न्यू फिजिकल रिटेल स्टोर इन्होंने लॉन्च किए हैं, ओपन किया है, वो भी कहाँ, tier two and tier three cities में, जैसे कि आपके जोधपुर, राजकोट, त्रिवेंद्रम और आप कह सकते हैं यहाँ से जो इनके टोटल ऑपरेशनल फिजिकल स्टोर्स हैं वो आज के दिन में आपके, सॉरी, वो आपके दिसंबर थर्टी फर्स्ट तक जो थे वो आपके फोर्टी फाइव सिटीज़ में अवेलेबल थे और नंबर्स थे आपके नाइन्टी सिक्स स्टोर्स। वहीं अगर आप देखेंगे इन्होंने अपने वेयर हाउस की जो कैपेसिटी है वो भी आपको ये बढ़ाते हुए नज़र आए हैं, जो कि आप देखेंगे one point three five lakh square feet हो चुके हैं क्वार्टर थ्री तक। ये हो गए इनके आपके ब्यूटी एंड पर्सनल केयर के जो अभी फ़िलहाल में जो भी चीज़ें इन्होंने लॉन्च की है या फिर जो रिसेंट के जो भी न्यूज़ है उसके बेसिस पे हमने बात की। अब अगर यहाँ पे ये देखें कि इनके जो विजिट्स होते हैं, इनके जो स्टोर पे या आप कह सकते हैं जो इनके जो इनकी वेबसाइट है, ऐप है, उन सब पे अगर हम लोग मिला के देखें तो आप हर बार देखेंगे हर ईयर में आपको ये बढ़ते हुए नज़र आ रहे होते हैं। जैसे कि आप यहाँ कह सकते हैं फिफ्टीन परसेंट के बेसिस पे आपके वाई ओ वाई का जंप रहा है इस साल। वहीं नाइन मंथ के नंबर्स पे आप नज़र डालेंगे तो यहाँ पे भी आपको फोर्टी थ्री परसेंट के आसपास जो वाई ओ वाई बेसिस पे जंप होते हुए नज़र आए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अगर आप देखते हैं राइट हैंड साइड, वहाँ पे आपको क्वार्टरली बेसिस पे नंबर्स दिए हुए हैं, जहाँ पे आपके जो नंबर्स है वो मिलियन में है, आपको ये भी बढ़ते हुए नजर आएंगे। जैसे कि quarter two F Y twenty two में ये जहाँ टू ट्वेंटी मिलियन के आसपास इनके विजिटर्स थे, वहीं आपके क्वार्टर थ्री में ये टू थर्टी टू मिलियन के आसपास हो चुके हैं। मंथली अगर इनके हम लोग जो यूनिक विजिटर्स हैं उसके ऊपर बात करें तो यहाँ पे भी आपको इलेवन परसेंट के आसपास का जंप नजर आया है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। और वहीं नाइन मंथ पे भी अगर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करें तो सिक्सटी सेवन परसेंट के आसपास नंबर्स आपको बढ़ते हुए नजर आए हैं। साथ ही साथ यहाँ पे हम लोग बात करें अगर इनके क्वार्टरली बेसिस पे तो वो भी आपके ट्वेंटी वन मिलियन से ये आपको ट्वेंटी टू मिलियन के आसपास होते हुए नजर आए हैं quarter two and quarter three के ऊपर। तो ये हो गया आपके फिलहाल जो भी ब्यूटी एंड पर्सनल केयर के जो विजिटर्स हैं वो किस तरीके के आपके मंथली एवरेज विजिटर्स जो हैं वो किस तरीके के निकल के आ रहे हैं, तो ये सारे आपके नंबर्स रहे। अब इनकी जो दूसरी कैटेगरी है फैशन बिजनेस के ऊपर, वहाँ अगर हम लोग बात करें तो इन्होंने क्वार्टर थ्री में अपने फर्स्ट टीवी कैंपेन लॉन्च किया था, वो भी फॉर नखरेवालीज बाय नखरेवालीज, जहाँ पे आपके जो ब्रांड एम्बेसडर रही है वो आलिया एफ थी। नेक्स्ट यहाँ पे आप देखेंगे इन्होंने काफ़ी पॉपुलर ब्रांड जो रहा है आपके यूरोप का टॉप, आप कह सकते हैं top twenty fastest fastest growing company में से एक है एन ए के डी। तो इन्होंने अपने जो फैशन सेगमेंट है उसके ऊपर भी इन्होंने अपने प्रोडक्ट को लॉन्च किया है। और यहाँ से आप देखेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ आपके जितने भी वार्डरोब के आपके डिज़ाइंस वगैरह आपको यहाँ नज़र आ जाएंगे। साथ ही साथ इन्होंने कोलैबोरेशन किया है निखिल थम्पी के साथ, जिनका एक ब्रांड है आर एस वी पी, जहाँ से इन्होंने अपने पार्टी कलेक्शन के जितने भी प्रोडक्ट्स रहे थे, जितने भी गारमेंट्स थे, वो यहाँ पे आपको लॉन्च करते हुए नजर आए हैं। जितने भी डिज़ाइनर क्लोथिंग थे with attractive pricing for consumers. Next यहाँ पे आप देखेंगे इन्होंने मसाबा गुप्ता के साथ भी कोलैबोरेशन किया है, जिनका ब्रांड है एन वाई के डी। तो इनका भी कुछ स्लीप वेयर का कलेक्शन है, वो भी आपको इनके वेबसाइट पे या फिर आप कह सकते हैं रिटेल स्टोर्स पे आपको मिल जाएंगे। तो इन्होंने अपने साथ ही साथ आप जैसा कि देख सकते हैं ब्यूटी प्रोडक्ट्स के लिए जिस तरीके से इन्होंने बहुत सारा काम किया है, वहीं आपको अपने फैशन बिजनेस के ऊपर भी आपको काफ़ी बहुत स्ट्रांगली ये आपको फोकस बनाते हुए नजर आ रहा है। और यहाँ से आपको ये एक एज अ ग्रोइंग कंपनी आपको अभी फ़िलहाल देखने को मिली है। अब यहाँ से बात करते हैं हम लोग जो इनके फैशन के जो ब्रांड है, फैशन जो बिजनेस सेगमेंट है, उनके ऊपर कितने विजिटर्स आपके नज़र आए हैं। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करें तो 356 परसेंटेज के आसपास आपको वाई ओ वाई बेसिस पे जंप देखने को मिले हैं। वहीं नाइन मंथ के बेसिस पे आप 245% का जंप नज़र आएगा। नेक्स्ट अगर आप क्वार्टरली बेसिस पे देखते हैं तो जहां क्वार्टर टू में 115 मिलियन के आसपास थे, उतने ही आपको क्वार्टर थ्री में भी नजर आए हैं सिमिलर नंबर्स। वहीं मंथली एवरेज यूनिकर यूनिक विजिटर्स के बारे में बात करें तो ये आप देख सकते हैं एफ वाई ट्वेंटी वन में 249 के आसपास का जंप नजर आया है। वहीं नाइन मंथ के बेसिस पे 260% के आसपास का जंप नजर आ रहा है। वहीं आप बात करेंगे अगर इनके क्वार्टर टू के बेसिस और क्वार्टर थ्री के बेसिस पे तो आपको सिमिलर नंबर्स में आपके जितने भी यूनिक विजिटर्स रहे हैं मंथली एवरेज के बेसिस पे वो उतने ही नजर आए हैं। नेक्स्ट बढ़ते हैं अब हम लोग आगे की तरफ। यहाँ पे एनालिस्ट के जो एस्टिमेट रहे हैं वहाँ 75% एनालिस्ट आपको बाइंग की रेटिंग प्रोवाइड कर रहे हैं, 17% आपको कह रहे हैं आप चाहें तो आप यहाँ से सेल करके निकल सकते हैं, बाकी 8% आपको फिलहाल होल्ड करने की सलाह दे रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर ले इनके जो कंसोलिडेटेड रेवेन्यू निकल के आए हैं फ्रॉम ऑपरेशंस उसके ऊपर, तो यहाँ आपको जो जंप नजर आ रहे हैं वो है 32% के आसपास का वाई ओ वाई बेसिस के ऊपर। वहीं आप देख सकते हैं नाइन मंथ पे भी बात करें तो 65% के आसपास का वाई ओ वाई जंप नजर आया है। तो जैसा कि आप कहेंगे यहाँ पे एफ वाई ट्वेंटी ट्वेंटी में जो इनके नंबर्स निकल के आए थे वो थे 18,501 मिलियन, वहीं आपके एफ वाई ट्वेंटी वन में ये आपको 24,409 मिलियन के आसपास के नंबर्स नजर आ रहे हैं। क्वार्टरली बेसिस पे अगर बात करें तो ये आपको हमेशा बढ़ते हुए नजर आए हैं और इस क्वार्टर की बात करेंगे तो 36% के आसपास का जंप नजर आ रहा है। साथ ही साथ अगर यहाँ पे हम लोग ये देखें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के जो जंप रहे हैं वो है आपके 24% के आसपास। तो ओवरऑल जो इनके रेवेन्यू जो ग्रोथ रहा है वो आपके क्वार्टर ऑन क्वार्टर आपके 24% रहे हैं एंड वाई वाई बेसिस पे 36% का जंप नजर आ रहा है।
नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं पीबीटी एंड पीएटी के बारे में। दैट मीन्स पैट और पीबीटी के ऊपर हम लोग बात करेंगे। तो इनके जो नंबर्स आपको नजर आएंगे एफ वाई ट्वेंटी वन में उनके पीबीटी के नंबर है सिक्स सिक्सटी वन मिलियन के आसपास। वहीं एफ वाई ट्वेंटी ट्वेंटी में आपके नंबर्स आपको काफ़ी गिरते हुए नजर आए थे, माइनस वन फोर्टी फाइव मिलियन के आसपास हुआ करते थे। वहीं अगर हम लोग क्वार्टरली बेसिस पे बात करेंगे तो जहां ये पिछले क्वार्टर ओनली फोर्टीन मिलियन का बिजनेस इन्होंने किया है, वहीं आपको क्वार्टर थ्री पे ये थ्री हंड्रेड एंड सेवेंटी बिलियन के आसपास के इनके पीबीटी निकल के आ रहे हैं, that means profit before tax. वहीं अगर हम लोग पैट की बात करते हैं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, तो यहाँ पे भी आपको नंबर्स में काफ़ी अच्छा खासा एक जंप नज़र आ रहा है। या तो आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें या फिर आप क्वार्टरली बेसिस पे देखें तो काफ़ी बेहतरीन नंबर आपके दोनों ही जगह पे नज़र आए हैं। नेक्स्ट बात करेंगे कंपनी के ऊपर डेट कितना है, तो 24 करोड़ के आसपास आपको कंपनी के ऊपर डेट नज़र आ रहे हैं, बट उससे ज़्यादा आपको इनके पास कैश नज़र आएंगे जो कि है 192.30 करोड़ के आसपास। तो काफ़ी अच्छे अमाउंट पे इनके पास आपको कैश अवेलेबल नज़र आए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखें शेयर होल्डिंग पैटर्न्स, तो मोस्ट ऑफ द जो होल्डिंग्स है वो आपको प्रमोटर्स के पास नज़र आएंगे। 38% आपको पब्लिक के पास नज़र आ रहे हैं, साथ ही 6% है आपके एफ आई एस के पास और ओनली 3% है आपके डी I S के पास। आगे अगर हम लोग यहाँ देखें तो प्रमोटर्स के ऊपर जो प्लेजिंग, प्लेजिंग है वो आपको ज़ीरो नज़र आएंगे। साथ ही ये रहे आपके चार म्यूचुअल फंड, जिनमें आपके फर्स्ट है Axis equity hybrid fund direct growth, जिनके 1.24% के आसपास इन्वेस्टमेंट है। Second one is Mirae Assets great consumer fund direct growth, जिनके 1.06% है यहाँ इन्वेस्टमेंट। जो थर्ड है वो आपके है एक्सिस ट्रिपल एडवांटेज 1% के आसपास, और इन्वेस्को की बात करें, इन्वेस्को इंडिया फ्लेक्सी कैप, तो ये है आपके 0.97% के आसपास इन्वेस्ट करते हुए नजर आए हैं। बाकी अगर आपको वीडियो आखिरी में अच्छा लगता है प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर करें अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। इन केस आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। यहाँ देखते हैं हम लोग सीधा सीधा इनके चार्ट के ऊपर वीकली टाइम फ्रेम पे बात कर रहे हैं। यहाँ से आपको ये दो हफ्तों से, दो तीन हफ्तों से यहाँ वापस आपको ये मुड़ते हुए नजर आए हैं। 1250 के प्राइस से वापस आपको यहाँ रिवर्स नजर आ रहे हैं। वहीं वन डे के टाइम फ्रेम पे अगर बात करें तो आपके लिए यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा मौका निकल के आ रहा है। बाकी आप चाहें तो नज़र बनाए रख सकते हैं, आपको अगर कोई डिप में मिले तो आप यहाँ से थोड़ा और अग्रेसिवली यहाँ आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बाकी खुद से रिसर्च, एनालिसिस और अपने फिनेंशियल एडवाइजर से कनेक्ट करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब अगर यहाँ देखें ये कहाँ तक आपको जाते हुए नज़र आ सकते हैं इसके प्राइस, वो 2500 के आसपास तो आपको जाता हुआ दिख ही सकता है। अभी 1500 के प्राइस पे आपको ये ट्रेड करता हुआ नजर आ, ऑलमोस्ट 1600 यू कैन कंसीडर। तो यहाँ से आपके लिए एक अच्छा मौका है, आप चाहें तो अपने हिसाब से आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। बाकी कोई डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड, आपको इस कंपनी से रिलेटेड, या फिर आपको कुछ और एडिशनल इन्फॉर्मेशन मिलते हैं, वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। बाकी आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। तब तक के लिए thank you and take care.